तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel R1 GK study में। इस वीडियो में हम जानेंगे भारत के पड़ोसी देशों के बारे में। जो भारत का भूगोल है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। यदि किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। वीडियो को अंत तक देखिएगा। यदि किसी भी वीडियो का pdf लेना चाहते हैं तो हमारे telegram channel से जरूर जुड़िएगा। सबसे पहला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एक कि भारत में कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, राज्य हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसका राइट आंसर होगा आपको ऑप्शन नंबर डी वाला, अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश है भारत में। याद रखेंगे, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, भारत के कितने पड़ोसी देश हैं। बीबीआई प्रश्न है कि भारत के कुल कितने पड़ोसी देश हैं, तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर ए वाला, सात जो हैं भारत के पड़ोसी देश हैं। नेक्स्ट सवाल है आपको क्वेश्चन नंबर तीन, भारत और पाकिस्तान के मध्य कौन सी रेखा स्थित है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान के मध्य कौन सी रेखा स्थित है, तो ऑप्शन नंबर डी वाला रेड क्लिफ रेखा। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर चार, भारत सबसे कम सीमा साझा कौन से देश के साथ करता है। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे कम सीमा भारत की किस देश के साथ लगती है, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी वाला अफगानिस्तान के साथ भारत की सबसे कम सीमा लगती है। नेक्स्ट सवाल है आपको क्वेश्चन नंबर पाँच, चीन के साथ सीमा साझा करने वाले कितने राज्य हैं। चीन के साथ भारत की कितने सीमा लगती है, तो ऑप्शन नंबर ए वाला पांच सीमा लगती है चीन के साथ भारत की। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर छः, भारत और पाकिस्तान सीमा को क्या कहा जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान सीमा को क्या कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी वाला अंतर्राष्ट्रीय सीमा। भारत और पाकिस्तान सीमा को अंतर्राष्ट्रीय सीमा कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सात, भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है किन देशों के साथ। भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है, ऑप्शन नंबर डी बांग्लादेश के साथ भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं। नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ, भारत के सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश है। भारत के सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर डी वाला श्रीलंका। याद रखेंगे फ्रेंड्स, श्रीलंका भारत के सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश है। नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर नौ, रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण किस वर्ष हुआ था। रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया, तो ऑप्शन नंबर सी वाला उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण किया गया था। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा क्या है।
भारत और चीन के बीच सीमा रेखा है आपको ऑप्शन नंबर बी वाला मैक मोहन रेखा, जो भारत और चीन के बीच की सीमा को कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, आदम का पुल किन दो देशों के बीच स्थित है? आदम का पुल किन दो देशों के बीच स्थित है? तो ऑप्शन नंबर बी वाला भारत और श्रीलंका। याद रखेंगे भारत और श्रीलंका के बीच आदम का पुल स्थित है। नेक्स्ट सवाल है आपको, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह, तीन बीघा कॉरिडोर किसको जोड़ता है? तीन बीघा कॉरिडोर किसको जोड़ता है? तो ऑप्शन नंबर बी वाला भारत और बांग्लादेश को। ठीक है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है भारत और बांग्लादेश को। नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन नंबर तेरह, विश्व में पहली बार रेल का परिचालन किस देश में आरंभ हुआ? इंपॉर्टेंट है, विश्व में पहली बार रेल परिचालन किस देश में आरंभ हुआ था? तो ऑप्शन नंबर सी वाला जर्मनी में। नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर चौदह, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच कौन सी रेखा है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच कौन सी रेखा है? तो ऑप्शन नंबर सी वाला डुरंड रेखा। याद रखेंगे डुरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की रेखा है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सबसे प्राचीन पर्वत किसे माना जाता है? सबसे प्राचीन पर्वत किसे माना जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी वाला हिमालय को सबसे प्राचीन पर्वत माना जाता है। इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, सिक्किम कौन कौन से देशों के साथ सीमा साझा करती है? सिक्किम का कौन कौन से देशों के साथ सीमा लगता है? तो ऑप्शन नंबर बी वाला नेपाल, चीन और भूटान। याद रखेंगे सिक्किम का नेपाल, चीन और भूटान से सीमा लगता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह, सिक्किम को भारत से कौन सा राज्य जोड़ता है? ठीक है फ्रेंड्स, सिक्किम को भारत से कौन सा राज्य जोड़ता है? तो ऑप्शन नंबर ए वाला पश्चिम बंगाल सिक्किम को भारत से जोड़ता है। वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, भारत के कितने राज्य हैं जो दूसरे देशों के साथ सीमा साझा करते हैं? भारत के कितने राज्य हैं जो दूसरे देशों के साथ सीमा लगती है? तो ऑप्शन नंबर सी वाला सोलह ऐसे राज्य हैं जो दूसरे देशों के साथ लगते हैं। नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत की कौन से देश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्टार मार्क कर सकते हैं। भारत की कौन से देश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो ऑप्शन नंबर डी वाला बांग्लादेश के साथ। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर बीस, भारत में कितने राज्य समुद्र तट रेखा में है? भारत में कितने राज्य समुद्र तट रेखा में है? तो ऑप्शन नंबर सी वाला नौ राज्य आपको समुद्री तट रेखा में है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर इक्कीस, भारत का वह राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है। भारत का वह राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है, तो ऑप्शन नंबर डी वाला झारखंड। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे झारखंड के साथ होकर कर्क रेखा गुजरती है। वेरी इंपॉर्टेंट, सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट थे एग्जाम से रिलेटेड। तो मैं ऐसा ही वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि हमारे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।